Hello friends, I am your study mate Sarika Ramola और आज हम करने वाले हैं हिंदी प्रैक्टिस सेट को। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, exam में पूछे गए हैं ये ये सारे क्वेश्चन हैं, ठीक है, जो exam oriented भी हैं और पूछे भी गए हैं, तो आप लोग इनको ध्यान से देखिएगा और ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम लोग आज डिस्कस कर लेते हैं इस पेपर को। पहला क्वेश्चन है, संस्कृत के चार अध्याय के रचनाकार का नाम बताइए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? रामधारी सिंह दिनकर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो कौन सी रचना है? संस्कृत के चार अध्याय किसकी है? रामधारी सिंह दिनकर की। तो रचनाएं रचनाकार पढ़ा रखे हैं, उनसे जो उन सिलेबस में है उनके जो इम्पोर्टेंट रचनाएं हैं वो आप याद कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, द्विवेदी युग का नामांकरण किसके नाम से हुआ है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कई बार exam में पूछा गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? महावीर प्रसाद द्विवेदी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इनके नाम पर द्विवेदी युग पड़ा था। चलिए तीसरा क्वेश्चन है, नवल सुंदर श्याम शरीर की। देखिए पढ़ते पढ़ते ही इसको समझ लीजिए, कई बार टाइम कम होता है। तो शरीर की तुलना की गई है ये, ठीक है, तुलना की गई है इसमें। नवल सुंदर श्याम शरीर की सजल नीरज सी कलकांति थी। तो उपरोक्त जो पद है इसमें कौन सा अलंकार है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपमा अलंकार हो जाएगा, क्योंकि उपमा की गई है शरीर की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, प्रत्युपकार में कौन सी संधि है? ठीक है, प्रत्युपकार में कौन सी संधि है? तो इसका अगर संधि विच्छेद करेंगे तो क्या हो जाएगा? प्रतिधन उपकार हो जाएगा, ठीक है। कई बार क्या हो जाता है, केवल संधि विच्छेद भी पूछ लिया जाता है। प्रतिधन उपकार, ईधन उ क्या हो जाता है? यू। तो कौन सी संधि हो जाएगी इसमें से? यण संधि, इसका राइट आंसर हो जाएगा। और हमने संधि कर रखा है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, संधि को करने से पहले उसका संधि विच्छेद करेंगे, उससे कौन सा वर्ण बन रहा है, ठीक है, उसके बाद देखेंगे कि कौन सी संधि है। तो प्रत्युपकार में कौन सी संधि हो जाएगी? यण संधि हो जाएगी, ठीक है। चलिए पांचवा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वाक्य मिश्र वाक्य है? तो मिश्र और जो संयुक्त वाक्य है, सरल वाक्य हमने करे हुए हैं, और इनमें से जो राइट आंसर हो जाएगा मिश्र वाक्य का वो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी, शिक्षक जानता है कि कौन सा छात्र प्रतिभाशाली है, ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इनमें से विलोम शब्दों का गलत युग्म है, ठीक है, गलत कौन सा है वो छांटना है। तो देख लेते हैं, जैसे अपराधी है तो उसका निरपराध बिल्कुल सही है, विहित है तो उसका निश्चित ठीक है, उन्मूलन रोपण सही है। तो इसमें जो आविर्भाव है इसका विलोम शब्द क्या है? गलत है, क्योंकि आविर्भाव का जो विलोम शब्द होता है वो होता है तिरोभाव।
ठीक है, तो ऐसे जो क्वेश्चन है अब ऐसे पूछे जा रहे हैं, डायरेक्ट कम पूछे जाते हैं कि इसका विलोम शब्द क्या होगा, युग्म दिए गए हैं, पेयर दिए गए हैं, उसके आधार पे आपको बताना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, जो ज्ञात इतिहास से पहले का हो, एक वाक्य है और इसके लिए एक शब्द होना चाहिए। ठीक है, कौन सा शब्द होगा? जो ज्ञात इतिहास से पहले का हो, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्राग ऐतिहासिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि जो इतिहास से संबंधित न हो वो अनैतिहासिक हो जाएगा। ऐतिहासिक क्या हो जाएगा? जो इतिहास से संबंधित हो और जो इतिहास, जो ज्ञात इतिहास से पहले का हो वो प्राग ऐतिहासिक हो जाएगा। ठीक है, चलिए आठवां क्वेश्चन है, जो बाएं हाथ से सधा हुआ है के लिए एक शब्द है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सब्यसाची इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपने सुना भी होगा, जो सिनेमा जगत है उसमें सब्यसाची की ड्रेसेस सुना होगा, तो वो जो नाम है सब्यसाची उसका मतलब क्या होता है? जो बाएं हाथ से सदा हुआ हो। ठीक है, परफेक्ट हो जो बाएं हाथ में। नेक्स्ट है, यहाँ पे कुछ वर्ड दिए गए हैं, ये भी पूछ लिए जाते हैं कई बार। जैसे वामपंथी है, तो वामपंथी जो साम्यवादी विचारधारा है उससे संबंधित कोई व्यक्ति हो तो उसे क्या कहते हैं? वामपंथी कहते हैं। ठीक है, वज्रपाणि, तो ये क्या होता है? जिसके हाथ में वज्र रहता है। वीणा पाणी, जिसके हाथ में वीणा रहती हो। ठीक है, तो ऐसे भी आप शब्द याद कर लेंगे। चलिए नौवां क्वेश्चन है, निम्न में अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, तो इसमें देख लेते हैं, उंगली भी बिल्कुल सही है, बांस भी ठीक है, दांत भी ठीक है। ठीक है, तो जो पांचवा है ये क्या है? अशुद्ध है, क्योंकि प में भी क्या आना चाहिए था? चंद्रबिंदु आना चाहिए था, और व में भी चंद्रबिंदु आना चाहिए था, तब आ जाएगा पांचवा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, निम्न में चंद्रहास का पर्यायवाची शब्द है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तलवार इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तलवार का पर्यायवाची क्या है? चंद्रहास है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुचकारा कुत्ता सिर चढ़े का अर्थ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो ओछे लोग होते हैं उनको मुंह लगाने पर वो अनुचित लाभ उठाते हैं। ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में करपट शब्द का तद्भव रूप क्या होगा? ठीक है, कई बार पूछा गया है ये, और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कपड़ा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तत्सम तद्भव भी हमने पढ़ रखे हैं। नेक्स्ट है, सौ गुना लंबा में विशेषण का कौन सा भेद है? ठीक है, जैसे आएंगे आपके पास दस गुना, बीस गुना, सौ गुना, है ना, दो सौ गुना, तो ये सब जो विशेषण होंगे कैसे होंगे? आवृत्तिवाचक होंगे। पुनरावृत्ति होती है ना इनकी, आवृत्ति फ्रीक्वेंसी आती है जिनमें, तो ये सौ गुना लंबा कोई भी चीज है तो क्या हो जाएगा? आवृत्तिवाचक हो जाएगा विशेषण। ठीक है, नेक्स्ट है, छ ध्वनि का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो जो च वर्ग में आता है ना छ, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तालव्य इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है।
नेक्स्ट है, निम्न में कौन सा सुमेलित नहीं है? एक साइड दी है रचनाएं, दूसरी साइड रचनाकार। तो पहली देख लेते हैं हिम तरंगिणी, तो माखनलाल चतुर्वेदी बिल्कुल सही है। राम की शक्ति पूजा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला बिल्कुल सही है। कानन कुसुम जयशंकर प्रसाद इनकी ठीक है ये। तो जो अंतिम है ज्योत्सना काव्य रचना, ये सुमेलित नहीं है क्योंकि जो ज्योत्सना काव्य रचना है वो किसकी है? सुमित्रा नंदन पंत की ये रचना है, ठीक है, तो ये सुमेलित नहीं है इसमें। नेक्स्ट है जयशंकर प्रसाद जी का अंतिम नाटक कौन सा है? ये सारे इनके नाटक हैं, लेकिन पूछा गया है कि अंतिम नाटक कौन सा है, तो राइट आंसर हो जाएगा ध्रुव स्वामिनी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इस नाटक का जो संबंध है वो किससे है? गुप्त काल से है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, कई बार पूछ लिया जाता है। तो जयशंकर प्रसाद जी का अंतिम नाटक ध्रुव स्वामिनी, जिसका संबंध किससे है? गुप्त काल से है। चलिए सत्रहवां क्वेश्चन है, हिंदी में काव्य शास्त्र की प्रथम पुस्तक किसे माना जाता है? ठीक है, हिंदी में पूछा गया है और काव्य शास्त्र की प्रथम पुस्तक, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? साहित्य लहरी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर और को भी देखेंगे तो और भी इसमें इंपॉर्टेंट है, जैसे चंदयान है तो ये हिंदी में सूफी जो प्रेमाख्यान है इसका प्रथम काव्य है। संवादी कौमुदी जो है वो हिंदी की प्रथम पत्रिका, और पद्म पराग जो है वो क्या है, हिंदी का जो रेखा चित्र होता है ना, प्रथम रेखा चित्र है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना वाराणसी में किस वर्ष की गई? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अट्ठारह सौ तिरानवे इसका राइट आंसर हो जाएगा। और हिंदी भाषा का विकास एक बहुत अच्छा टॉपिक मैंने आपको करवा रखा है, आप वहां से भी क्वेश्चन देखिएगा, बहुत बार पूछे गए। ठीक है, तो नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना काशी या वाराणसी में कब हुई थी? अट्ठारह सौ तिरानवे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, निम्न में कौन सा युग्म असत्य है? देख लेते हैं। पहला है नरोत्तम तत्पुरुष समास, बिल्कुल ठीक है। दूसरा है तन मन धन द्वंद्व समास, ठीक है। दस मुख बहुव्रीहि समास, और इसमें लिखा है चौथा सुपुरुष तत्पुरुष समास, ये क्या है? असत्य है, क्योंकि सुपुरुष में कौन सा समास है? कर्मधारय समास है। ठीक है, तो सही हो गया है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? गीदड़ी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पूछे भी गए हैं ये, तो आप स्त्रीलिंग देखिए, सारे टॉपिक लगभग मैंने कवर किए हैं जो जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट है, आजकल उल्टी गंगा बह रही है, वाक्य में प्रयुक्त शब्द उल्टी है। ठीक है, तो उल्टी क्या हो जाएगा? एक विशेषण हो जाएगा। और अगर आपसे पूछा जाता है कि इसमें विशेष क्या है, तो विशेष क्या हो जाता? गंगा हो जाता, क्योंकि जो क्या होते हैं, जिनकी विशेषता बताती बताई जाती है वो विशेष्य होते हैं। ठीक है, और विशेषण क्या होते हैं? जो संज्ञा या सर्वनाम की क्या बताते हैं, विशेषता बताते हैं, वो विशेषण कहलाते हैं। ठीक है, तो गंगा की यहाँ पे विशेषता बताई जा रही है कि आजकल गंगा क्या है, उल्टी बह रही है, तो विशेषण क्या है, उल्टी क्या है यहाँ पे विशेषण है। ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गयंद शब्द का अर्थ है। तो गयंद शब्द का जो अर्थ है वो होता है बड़ा हाथी, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सा चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द नहीं है? और इस चीज पे जोर देती हूँ मैं, है या नहीं है ये चीज जरूर देखनी है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर देख लेते हैं। पहले चंद्रमा का जो पर्यायवाची होते हैं वो देख लेते हैं। देखिए विधु भी सही है, द्विराज भी होता है, कलाधार भी होता है, ठीक है। तो इसमें जो सुपर्ण है वो चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है, क्योंकि सुपर्ण किसका पर्यायवाची है? गरुड़ का पर्यायवाची है, ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा सुमेलित नहीं है? जो विराम चिन्ह से रिलेटेड क्वेश्चन है वो भी मैंने करवा रखे हैं, ठीक है, पूरा चैप्टर। तो यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा सुमेलित नहीं है, देख लेते हैं। अपूर्ण विराम तो ये भी ठीक है, विवरण चिन्ह तो ये भी बिल्कुल ठीक है, ठीक है। हंसपद कहीं पे त्रुटि हो जाती है तो हंसपद ऐसे ही लगता है। यहाँ पर जो अल्प विराम है ये सुमेलित नहीं है, क्योंकि अल्प विराम कैसे लगता है, एक सिंपल कॉमा लगता है, ठीक है, तो ये इसमें सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट है, ओस चाटने से प्यास नहीं बुझती लोकोक्ति का सही अर्थ है। तो राइट आंसर क्या होता है इसका, क्या हो जाएगा, अधिक कंजूसी से काम नहीं चलता है, ठीक है। तो ये हो गए हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 25। आई होप आप लोगों के एग्जाम में काम आएंगे और ऐसे ही आप लोग अच्छे अच्छे क्वेश्चन तैयार करिए, प्रैक्टिस करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, पढ़ते रहिए।